Svayam Se Kaho Shishyohm. श्री रामकृष्ण परमहंस देव के अनेक शिष्य थे। उनमें से कई बहुत पढ़े लिखे, विद्वान और तपस्वी थे। स्वामी विवेकानंद जी महाराज की अलौकिक प्रतिभा से तो समूची दुनिया चमत्कृत रह गई। इन शिष्यों में एक लाटू महाराज भी थे। निरे अनपढ़, गंवार, विद्या बुद्धि का कोई चमत्कार उनमें नहीं था। बस हृदय में भक्ति भरी थी। न वे शास्त्र चर्चा के गांधीर्य में डूब सकते थे और न ही किसी से शास्त्रार्थ कर सकते थे। पश्चिमी ज्ञान विज्ञान तो उन्हें छू भी नहीं पाया था। अपनी इस स्थिति पर विचार कर उन्होंने परमहंस देव जी से कहा, ठाकुर, मेरा कैसे होगा? श्री ठाकुर ने उन्हें आश्वस्त करते हुए कहा, मैं तेरे लिए हूं ना, बस मेरा नाम स्मरण करने से, मेरा ध्यान करने से सब कुछ हो जाएगा। तब से लाटू महाराज का नियम बन गया। अपने गुरुदेव श्री रामकृष्ण परमहंस का नाम स्मरण, उन्हीं का ध्यान और उन्हीं की सेवा। ठाकुर की आज्ञा ही उनके लिए सर्वस्व हो गई। यह सब करते हुए उनके जीवन में आश्चर्यजनक आध्यात्मिक परिवर्तन हुए। अनेकों देवी घटनाएं एवं चमत्कारों ने उनकी साधना को धन्य किया। उनके अद्भुत आध्यात्मिक जीवन और योग शक्तियों के अद्भुत विकास को देखकर स्वामी विवेकानंद ने उन्हें अद्भुतानंद नाम दिया। श्री रामकृष्ण संघ में वह इसी नाम से विख्यात हुए। स्वामी विवेकानंद उनके बारे में कहा करते थे, लाटू ठाकुर का चमत्कार है। वह इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि गुरु स्मरण, गुरु सेवा और गुरु की आज्ञा पालन से सब कुछ संभव हो सकता है। जो जन्म जन्मांतरों के तप से संभव नहीं, वह सदगुरु कृपा से सहज ही साकार हो जाता है। सदगुरु के मुख में ब्रह्म का वास होता है। उनकी वाणी ब्रह्मवाणी है। उनके द्वारा बोले गए वचन ब्रह्म वाक्य हैं। महान दार्शनिक योगी भगवान शंकराचार्य ने कहा है, मंत्र वही नहीं है जो वेद और तंत्र ग्रंथों में लिखे हैं। मंत्र वे भी हैं जिन्हें गुरु कहते हैं। सदगुरु के वचन महामंत्र हैं। इनके अनुसार साधना करने वाला जीवन के परम लक्ष्य को पाए बिना नहीं रहता। पतिव्रता स्त्री की भांति मन, वाणी और कर्म की संपूर्ण निष्ठा को नियोजित करके गुरुदेव भगवान का ध्यान करना चाहिए। भावना हो या चिंतन अथवा फिर क्रिया, सभी कुछ सम्मिलित रूप से एक ही दिशा में सदगुरु के चरणों की ओर प्रवाहित होना चाहिए। ध्यान रहे, इस महासाधना में अपना कोई बड़प्पन आड़े ना आए, अहंकार आड़े ना आए, अपना कोई शूद्र स्वार्थ इसमें बाधा ना बने। श्री रामकृष्ण देव कभी-कभी हंसते हुए अपने भक्तों से कहते थे, कुछ ऐसे हैं जिनके मन में तो भगवान के प्रति और गुरु के प्रति भक्ति है, परंतु उन्हें लाज लगती है, शर्म आती है कि लोग क्या कहेंगे।
आश्रम एवं कुल की झूठी मर्यादा, अपनी जाति का अभिमान, यश प्रतिष्ठा का लोभ उन्हें गुरु की सेवा करने में बाधा बनता है। परमहंस देव जब यह कह रहे थे तो उनके एक भक्त शिष्य मास्टर महाशय ने पूछा, तो फिर मार्ग क्या है? परमहंस देव ने कहा, इन सबको छोड़ दो, त्यागो इन्हें तिनके की तरह। सदगुरु की आज्ञा पालन में जो भी बाधाएं सामने आए उनका सामना करने में कभी कोई संकोच नहीं करना चाहिए। स्वामी विवेकानंद महाराज कहा करते थे, तुम अपने से पूछो, को हम, मैं कौन हूं? देखो तुम्हें क्या उत्तर मिलता है। हो सकता है तुम्हें उत्तर मिले, मैं पुत्र हूं, पिता हूं, पति हूं, अथवा पत्नी हूं, मां हूं, पुत्री हूं। ऐसे उत्तर मिलने पर और गहराई में उतरो, गुरु चरणों में और ज़्यादा नेह बढ़ाओ, फिर तुम्हें एक और सिर्फ एक उत्तर मिलेगा, शिष्योऽहम्, मैं शिष्य हूं। सारे रिश्ते नाते इस एक संबंध में विलीन हो जाएंगे। ध्यान रहे, जो शिष्य है वही साधक हो सकता है, उसी में जीवन की समस्त संभावनाएं साकार हो सकती हैं। और जो सच्चा शिष्य है उसके सभी कर्तव्य अपने गुरु के लिए हैं। Guru Geeta पृष्ठ पैंतीस छत्तीस। प्रणाम।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।